आई गाइस वेलकम बैक टू मैं न्यू वीडियो तो गाइस मेरा न्यू वीडियो आ चुका है जैसे कि आप देख रहे हैं तो गाइस बहुत से सीम में प्रॉब्लम होता है कभी नेट्वर्क का इश्यू होता है या कभी सीम अन्सपोर्टेट कर रहा है तो इस वज़े से कॉ स्कूल नहीं कर बाते हो आप किसी को इस आपको करना कि आपको फोन के स्टिंग में जाना 살के सार्टिक जाने के बाद देखने का है तो से कांट्या सेटिंग घ्रहें असलिए ल्हां नेटवर्क अटॉमेटिक लिजाए है वहां उसको on कर देना है तो उसको on करने के बाद सर्चिंग का option चाले हो जाएगा सर्चिंग होने लगिए तो गाइस बहुत से का नाम आ जाएगा जैसे की यह लोगा है आइडिया हो गया यह ताठक भी माख़ू तो आपको किसी भी स्लेक्त करने जो आपका सिम हो तो मेरा इसके बाद जीओ 4G है तो फिर जीओ 4G पे मैं क्लिक करूगा फिर पोर जीओ 4G पे क्लिक करने के बाद मेरा रजिस्टर हो जाएगा उस नेटवर्क पे तो फिर दुसरा टीप है घाइज बेकाप आपको तो मैं सर्च करूंगा सर्च के और बेक अपक्षनहां और करना है और रिजेट में आपको बेकव एंड रिशेट दीख रहेगा जो में डाला है तो उसके बाद बाद में आपना पासवर्ड डालूगा तो यहां से बैकप कर लेना है बैकप करने के बाद में विढ़ेख रहा है system को करना है एप को करना है तो फिर यह देख रहे हो कि मेरा बैक आप हो रहा है उनका जितना भी है तो गाइज अगर आपको को आंए तो वीडियो को मून करके अच्छे से देख सकते तो गाइज अगर आप मेरे चैनलave नियो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करो शेयर करो फ़ाना बुलना और बैल आइकन को प्रैस करना ताकि मे रा नियो वीडियो आये तो आपके पास पहले पहुच जाए तो गाइस अभी देख रहे हो कि हो रहा है वीडियो हो रहा है कर चार परसेंटेज हुआ है मेरा बैक अब का तो ऐसे करते करते आपका मलब पूरा हो जाएगा और गाईज अगर आपको किसी चीज का वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में मैसेज कर सकते हो या फिर मेरे वीडियो में कुछ मिस्टेक हुआ हो तो भी आप मैसेज कर सकते हो तो गाईज मैं इतना ही चाहता हूं कि मेरा फैन मेरे फैमिली बड़े यूटूब के तो गाईज अभी भी 4 परसेंट दिखा रहा है अभी उसको लोड होने में टाइम लगेगा वेटिंग दिखा रहा है में मैसेजिंग सेटिंग ब्राउजर सेक्वेरिटी और वैदर कैमरा यह सब होने के बाद यह सब होते रहेगा गाई टैन परसेंट हो गया मेरा तो ऐसा आपका भी शो करेगा गॉरा कि आपका तो किने के बाद इस वहते रहेगा तो गाई मेरा 60 परसेंट हो गया इस सिक्सटी तो पर सिक्स्टी टूरी होते रहे हो रहे तो गाई यह सब दिखा रह जो जी यो टीवी है यह मेरे फोन का मतलब अलग से डाउनलड किया जो मैंब इने फोन का नहीं गया है तो इसके वज़े से भी नहीं दिखाएगा तो जैसा कि आप देख सकते वीड में एप्टोइड यह सब मेरे फोन का है यह नहीं तो इसके वज़े से रॉंग दिखा रहा है तो गाइस यह मेरे बैक अप सेटिंग हो चुका है तो पैक करने के बाद गाइस तो आपको आपको सिस्टम का जो देख अगर आपका सिस्टम अपडेट नहीं है तो उसको अपडेट करना है रिबूट नाओ करके